वेल्कम टो है से मैथमेटिक सड़ा फिर आज इस वीडियो में देखने वाले हैं सीजियल का एक प्रिवेश पिपर जो कंडेक्ट वाता 10th of August 2017 Shift2 में देखते हैं इसका First Question क्या रहा है how many numbers are there between 1 to 200 which are divisible by 3 but not by 7 हमें बताना है कि एक से दो सो के बीच में ऐसी कितनी संख्याय है जो तीन से भाग हो सकती है मगर साथ से भाग नहीं हो सकती है ठीक है 21 आ रहा है ना तो जो संख्या 21 है ना जो संख्या 21 होगी वो 3 से भाग हो सकती और 7 से भाग हो सकती है ठीक है मगर question के according ये क्या बूल रहा है कि 3 से तो भाग होनी चाहिए वंगर 7 से भाग होनी नहीं चाहिए यानि कि जो भी संख्या 1 से 200 के बीचे में 21 की multiple होगी वो 3 से भी multiply मतलब भाग हो सकती है और 7 से भाग हो सकती है तो हम क्या करेंगे जितनी भी संख्या होंगी उसमें से 21 के multiple को हम घटा देंगे ठीक है तो वो हमार answer हो जागा देखते हम कैसे कर सकते हैं अब देखो एक से 100 के बीच में 21 के कितने multiple हो सकते है एक तो 20 खुद है फिर एक 42 फिर एक 63 फिर एक 84 यानि फिस तो गी सव एक से 100 के अंदर 4 है तो 2 से की बीच में कितनी होगी 8 संख्या होंगी है ना जो की 21 से भाग हो सकती है तो 8 संख्या यह हो गई अब हमें मालूम है कि 1 से 100 के संख्याएं हैं जो भाग हो सकती है अब हमें निकालना है तीन वाली तो हमें मालू में एक से सौ के बीच में 33 संख्याएं होती है ठीक है 33 कैसे देखो 30 एक से 30 के बीच में 10 संख्याएं ऐसी होती है तो similarly 90 कितनी हो जाएंगी अगर 30 के अंदर 10 हैं तो 90 के अंदर 30 हो जाएंगी और हर 10 में 3 होती है हर 10 संख्याव में 3 संख्याएं 3 से भाग हो सकती है तो gelmişो में कितना हो जाएगा एक से लेके सौ के बीच में 33 संख्याए ऐसी है जो हमारी तीन से भाग हो सकते हैं अगर अपने को 200 दे रखा है तो 200 के अंदर कितनी हो जाएंगी 200 के अंदर हो जाएगी 66 है ना 66 हो गई अब हमें क्या बताना है तो देख लेते हैं हमने थोड़ दर पहले देखा था कि साथ मतलब 21 से भाग उन्वाइल संख्या होती थी एक से सौ के बीच के अंदर चार तो टूटल आठ थी तो अगर हम ध्यान से देखें तो किती संख्या हो जाएंगी टोटल तो हमार पास तीन वाली टोटल संख्या हो गई 66 ठीक है ये तीन से भाग उन्वाली संख्या हो गई 66 अब हमने थोड़ पर 21 संख्या देखी थी ठीक है 21 वाली संख्या है नॉर्मल के अल्कुलेशन के अकॉर्डिंग हर सौ में चार आती है मगर अगर हम ध्यान से देखें 200 जब हम 200 की बात करेंगे तो 9 संख्या आ जाएंगी कैसे क्योंकि देख लेते हैं हम अगर सौ में से 84 घटाएंगे तो 16 बचते हैं तो 66 से 9 घटा दो तो कितना आ जाएगा 57 57 अंसर आ जाएगा ऑप्शन नमबर तीसरा ठीक है बस आपको इतनी सी बात पतावनी चाहिए क्वेशन तो बस बिना पैन के भी हो सकता थे बस आपको यह अप्रोच पतावनी चाहिए अगला क्वेशन देखते हैं अगला क्वेशन दे रका है 10 औरते किसी काम को 6 दिन में कर सकती हैं 10 वूमन 6 देज में 6 आदमी 6 आदमी कर सकते हैं 5 दे में और 8 बच्चे कर सकते हैं 10 दिन में तो अगर 10 आदमी मतलब 10 औरते 60 दिन में कर सकती है तो एक औरत करेगी 60 में है ना बस उनके नंबर से डेस को मुल्टिप्लाइक तो एक का जाएगा सिमिलरली एक मैन कर सकता है 30 दिन में और उसी तरह एक बच्चा कर सकता है 80 दिन में ठीक है हमें बताना क्या है कि एक दिन में कितना काम कर सकते हैं उनकी एफिशेंसी बतानी है ठीक है तो ऐसे केस हमें करना क्या होता है जितने भी दिन आते हैं उसके LCM निकाल लो LCM कितना करता है आजाएगा 240 यह यहन यहनि कि 240 तो कुल काम है और 1 बच्चा 60 दिनों में करता है तो एक दिने में कितना करता होगा हैं छह जाफ चौबस यानि कि एक और यह कार टेकर दिन पर गति है और एक आदमी अब दो कउर किदो आ जाएगा आट तो एक आदमी एक दिन में 6 काम करता है ज़िल ली एक बच्चा दिन में 3 काम करता है तो अनुपात हो गया जय उन्कात आफ नों प अपतीन अपने को तीनों के वेक दिन की काम का उनुपात बतारा था सबसे पहले और ओरत फिर वा बाद में फिर बच्चा तो चार आर तीन ओप्शन नुबर चौथा अगला कोशन देखते हैं ओके थोड़ा सा इसको नीचे कर देते हैं हाँ अगला कोशन करें दो बेलन के आयतन का अनुपात साथ बटे तीन है यदि उनकी उचाई का अनुपात साथ बटे नौ हो यदि दूसरे बेलन के आधार का शेतरफल ओके फ्रेंड अगर किसी सरकल का एरिया 154 होता है तो उसका रेडियस साथ होता है ठीक है यह पता होना अच्छी आपको एरिया अगर 154 हो तो साथ उसका रेडियस होगा ठीक है ना तो हमें मालूम चलकर जो दूसरा वाला बेलन उस R square into 7 क्योंकि पहले वाले बेलन की जो उँचाई है वो 7 दे रखे है और दूसरे वाले बेलन का रेडिस हमें निकाल लिए 7 तो 7 गुणा 7 into height कितनी है उसकी 9 है और दोनो जो हमारे आयतन है उनका अनुपात के दे रहे हैं 7 अनुपात 3 तो 7 से 7 शहीद हो गया 3 से यह 3 बर शहीद हो गया पाई से पाई शहीद हो गया हमें निकालना है R square तो R square कितना हो जाएगा R square वराबर 7 into 7 into 3 तो अब इसका अंडर रूट कर देते तो आ रहे जाएगा R is equal to 7 root 3 radius से निकालना था अपने को शायद अगर आप में से किसी को यह वाला logic समझ में ना आया हो तो ऐसे होता ही है R square बराबर 154 तो यहां से अपने को R निकालना है ठीक है ना तो वो साथ ही आएगा तो मगर आपको याद होना चाहिए क्योंकि वो paper में 154 का multiple ही देते है तो अगर आपको पता होगा पहले से ही है तो आपको solve नहीं करना पड़ेगा टाइम बचेगा अगला question देखते है अगला question कहा रहा है कंचन एक घड़ी अंकित मूले पर 25% की छूट पर खरीदती है माना की अंकित मूले 100 पर था तो उसने कितने की खरीदी कि 75 की क्योंकि 25 की तो छूट है यह ना 75 की खरीदी होगी अब वो यह कह रही है she sold it with gain of 75% on what she has bought अब उसने जितने में खरीदी उसका 75% फायदे में उसने उसको बेच दिया हरा यानी कि 75 into 5 प्रामकों का मतलब हो था है तीन बैटेछा कार खार तो अगर हम इसको उपनोरा आंसर आ जाएगा ठीक है तो यह सॉल्व करके Lakini आ रहा यह आ जाएगा 7, 35, 35, 35, 37, 47, 49, 49, 35, कितना आए था? 49, 52, बटे 4, ठीक है? अब 525 को 4 से भाग दे देते हैं, आंसर आ जाएगा, ठीक है? पास सो पच्चिस डिवाइड बाय चार, चार एकम चार बचा, चार तीए बारा, बंप फूटा है, तो हमारा आंसर जोग न, 130 से उपर आ रहा होगा, तो 130 से उपर आ लाई कि ऑप्शन ऑप्शन वर पहला, क्योंकि हमने खरीदा सवर पे खता और हमने इसको 130 से उपर का जाएगा, तो यही इसका अंसर हो जाएगा, तो प्रॉफिट हो गया, 31.25, क्योंकि उसने प्रॉफिट, प्रॉफिट ही पूचा है, बच्चे बाहर बंप फोड रहे हैं, बताओ, अगला कोशन देखते हैं, अब तो दिवाले को वोट टाइम पड़ा है, अब इसे बनिया में गदोगी कभी नहीं है, ओके, अगला कोशन देखते हैं, ABC को 8400 रुपे आपस में बाटने हैं, इस अनुपात में छे, अनुपात 7 अनुपात 8 में, ठीक है, और हमें बता रखा है, यदि उनकी बचत है, 3 अनुपात 2 अनुपात 4, तथा बीने 400 रुपे बचाए तो ABC ने कितने खर्च करेंगों, इसका अनुपात बताना है, ठीक है, तो एक बार देख लेते हैं, उनको मिला कितना कितना होगा, अगर हम इसको एड करें, तो यह होता है, 21X, 21X कमान अपने को दे रखा, 8400, तो X कमान आ गया, 4, 21, 400 आ गया, तो A को कितने भी लिएंगे, कितने होगी उसकी, 6,24, यह हो गया, A का, B को मिले, 8,32, और C को मिले है, 7,28, यह हो गया, उनका इंकम, ठीक है, अब जो वो बचाते हैं, मतलब खर्च करने के वाद जो बचत होती है, सेविंग, सेविंग का अनुपात दे रखा है, तीन अनुपात, दो अनुपात, चार, म मतलब होता है, एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर यान की खर्चा, ठीक है, अब अपने को बता रखा है, कि जो, अब B है, वो चार सो रो बचाता है, है ना, यान की नीचे Y मान लेते हैं, तीन Y, दो Y और चार Y, और क्वेश्चन में अपने को 2Y कमान देरे का 400, अगर 2Y कमान 400 है, तो 3Y कमान 600 होगा, और 4Y कमान कितना होगा, 800 होगा, कहने का मतलब, ABC नाम देते हैं, ये A है, ये B है, और ये C है, ABC, C जो है, वो 2800 में सा 800 बचाता है, मतलब खर्च कितना करता होगा, 2000 खर्च करता होगा, तब तो 800 बचेगा, ठीक है, similarly, जो हमारा B है, वो कितना करता होगा, 400 हो बच रहे हैं, 32 कमान तो 28 से खर्च करता होगा, similarly, जो हमारा E है, उसके 600 बचते हैं, 24 सो इसकी सेलरी है, तो खर्च कितना करता होगा, तो 200 से सब के 200 खर्च कर दो, अब ये सारे 2 से कट सकते हैं, तो ये आ जाएगा, ने रिशो का है, 18 अनुपात, 28 अनुप जर का रिशो पता चल गया, 9 नुपा, 14 नुपा, 10, 9, 14, 10, अप्चन पर तीसरा, अगला कोशन देख लेते हैं, अगला कोशन कहा रहा है, 24 बच्चों की ओसत आयू 12 साल है, बाद में ये पता चला, कि एक बच्चा था, जिसकी आयू 8 साल थी, 14 साल लिख दी गई उसकी, यानि कि कम थी जादा लिख दी, तो कितनी कमी है उसकी आयू में, 6 एर्स, क्योंकि उसकी आयू 8 साल थी, मगर चड़ा कितनी गई, 14 चड़ गई, तो 6 साल कम करने पड़ेंगे, और ये 6 साल जो कम होंगे न, वो इन 24 के 24 बच्चों में कम होंगे, तो 6 बटे 24 कितना हो गया, यानि कि सभी की आयू में, 0.25 वर्षों के कमी होगी, तो पहले 12 थी, 12 माइनस 0.25 बच्च बराबर 11.75 इयर्स, आंसर आगे 11.75, ऑप्चन नमर तीसरा ही तो बहुत एजी कुशन था, अगला कुशन देख लोते हैं, अगला कुशन क्या रहा है, 70% CP is equal to 40% SP, loss या profit percentage बता हो, यहां से हम CP और SP का अनुपात निकाल सकते हैं, तो CP अपॉन SP कितना हो जाएगा, 40 बटे 70, 0 से 0 शहीद हो गया, अब देखो, CP के सामने है, 4 SP के सामने है, 7, यानि कि 4 रुपे का समान था, 7 रुपे में बेचा गया, तो कितने रुपे का फायदा हो गए, 3 रुपे का फायदा कितने पे चार पे, तो 3 बटे 4 का मतलग कितना होता है, 50% है, 50% का फायदा हो गया, क्योंकि म्यादा हैं, 4 रुपे का समान था, 7 में बेच रहा है, तो जादा हैं बेचे तो आन साह जाएगा, 50% profit, option number 30, अगला कु करें बहुत असानी होगा अगर आप ABCD में कन्फीज होते हैं तो कोई भी वैलू माल लो तो ऐसी कंडिशन में AB की वैलू माल लेते हैं 10 और 100 यहनि ए को माल लेते हैं 10 वी को माल लेते हैं 100 ठीक है तो A percent of B A की value कितने 10 तो 10 percent of B B कमाने 10 मतलब 100 तो 100 का 10 कितना होता है 10 ही होता है 10 plus B percent of A B कितना है 100 100 percent of A A कमान 10 है तो 10 का 100 percent कितना 10 ही होता है तो 20 आना चाहिए अब देख लो option 20 किसमें आ रहा है 2 A of 2 A percent of B पहला option ज़िए 2 A percent of B तो 2 into A कमान 10 परसेंट है तो 10 बटे 100 into 20 इससे 20 आ तो answer यह होगा टू A percent of B answer आ गया पहला यह option है तो कोई इससे 20 आ ठीक है ना टू A percent of B अगला question देखते हैं अगला question क्या रहा है यदि मैं इपनी सामाने गती के साथ बटे चेक की गती से चलता हूं तो अपने दफ्तर में 15 मिनिट पहले पहुंच जाता हूं दफ्तर पहुंचने का सामाने समय कितना लगता होगा फिर जब भी ऐससे question आ जाएगा जो अपने को fraction दिया हुआ होता है ठीक उसका व्यूद करम लिखते हैं और एक से घटा देते हैं है ना तो यह क्या हो जाएगा seven by sorry six by seven you minus you पतलब हमें speed के बारे में बात करनी है या time के बारे में बात करनी है तो यह जो बराबर होगा बराबर हम कर देंगे समय के जो भी अपने को समय दे रखा है उसके बराबर कर देंगे फंद्रा मिनिट ठीक है बस अपने को व्यूद करम किया माइनस किया तो यह हो कितना गया यह हो गया एक बटे 7 U बराबर 15 तो U कितना हो जाएगा U हो जाएगा 15 into 7 और 15 सत्य कितना हो गया 15 सत्य 105 आंसर ऑप्शन नमर 14 अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन कह रहा है एक आदमी ने 10,000 रुपे उधार लिए 3 साल में और 6000 पे लिए 4 साल में साधरन ब्याज समान दर से और उसको 5,400 रुपे मिले उधार दीते उसने और उसको पैसा मिला 5,400 में बताना है दर कितनी थी तो आपको मालूम होगा Simple interest is equal to P into R into T बटे 100 ठीक है अपने को ऐसे 2 case दे रखे तो एक बार और हो जाएगा इसे 1,1,1 कर दे R तो सेम ही है तो वो तो आ रहे हैं दे तो P2 into R into T2 बटे 100 P अपने को दोनों को दे रखे 10,000 और 6,000 तो 10,000 into R into time दे रखे 3 साल प्लस P2 दे रखे 6000 तो 6000 into R तो अब नों निकाल नहीं है into T2 time है 4 साल यहाँ पर बटे 100 आ जागा दोनों के ठीक है 200-10 शीट हो जएगा 500 500 तो यह कितना हो जाएगा 300R पलस 240R बराबर 5,400 ठीक है तो यह कितना हो जाएगा 5,400 is equal to 5,40R तो यह 10 बार चला गया तो R काहण कितना आ गया R बराबर 10 अंसर ऑप्शन नमबर पहला अगला क्वेशन देखते हैं ओके अगला क्वेशन कह रहा है इस एक्स क्यूब प्लस टू एक्स माइनस फाइव एक्स प्लस के इस डिवीजिबल बाई एक्स प्लस वन देख लिया इसको बराबर कर दो एक्स बराबर किता जाएगा माइनस वन तो इस पूरे एक्वेशन में एक्स की वाली रख दो माइनस वन आणसर आजाएगा है ना इसको इक्वेशन को बराबर जीरो के कर देंगे तो माइनस वन का क्यूब माइनस वन प्लस टू क्यूंकि माइनस वन का स्क्यार माइनस वन नहीं रहेगा प्लस वन हो जाएगा माइन minus 5 into minus 1 इनकी plus 5 plus k बराबर 0 तो 5 दूसाइब से गया 6 तो 6 plus k बराबर 0 तो k is equal to minus 6 ठीक है minus 6 अनसरा का option नमर पहला तो काफी easy question था अगला question देख लेते हैं अगला question क्या रहा है 3x 3x plus 1 upon 5x बराबर 7 अर्वन को निकालना है 5x बटे 15x square plus 15x plus 1 ओके friends कुछ भी नहीं करना इस इस पूरे समय करेंड को ना 5x divide कर दो 5x उपर भी और 5x नीचे भी ठीक है तो उपर तो वन आ जाएगा और नीचे क्या बचेगा नीचे बचेगा 5 से 5 गया 3 3x plus 3 क्योंकि 5 15 plus 1 बटे 5 मार्च एक्स उपर एक एसके और हमें इसकी वैलू मालूम ही है 3x plus एक बटे 5x की वैलू साथ है तो क्या हो जाएगा एक बटे साथ प्लस तीन यानि कि एक बटे दसांसर आ गया option नमबर दूसरा ठीक है अगला question देख लेते हैं आगला question भी algebra से ही है वो क्या रहा है इफ x plus 1 upon 4x इकल टू 5 बटे दो तो हमें बताना है 64x की पावर 6 plus 1 बटे 8x क्यूब इसमें भी कुछ नहीं करना इस पूरे समय करने को 8x क्यूब से भाग दे तो तो यह क्या हो जाएगा जो हो जाएगा 8 x cube प्लस 1 upon 8 x cube इसकी value निकालनी है ठीक है डराने के लिए तो यह बना रखा है एक्च्छल में इसकी value निकालनी है ठीक है तो यानि कि हमें किसी बी तरह इस तेक पहुचने के लिए अपने को यह पता होना है चाहिए, 2x plus 1 upon 2x, इसकी value में निकालने पड़ेगी, क्योंकि 2 का cube art होता है न, तो हमें ये value calculate करने पड़ेगी, यानि कि अपने को ये input given है, इसको इसके according बनाना पड़ेगा, तो हम क्या कर सकते हैं, हमें जो input given था, यानि कि x plus 1 upon 4x plus 5 पर तो इस पूरे equation को 2 से multiply कर दो, तो य क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा, 2x plus 1 upon 2x is equal to 5, ठीक है, तो ये कितना हो गया, ये हो गया, 2x plus 1 upon 2x ब्राबर 5, अब हमें कुछ भी नहीं करना, ये अपने को निकालना था, हमें इसकी value पता चल गए, अब इसका cube करना है, अगर हमें एक से एक से पावर 3 तक पहुचना होता है, तो मैं बताएता हूं क्या करते है, अगर x plus 1 upon x की value k दे रखे है, और x cube plus 1 upon x cube निकालना था, वो फॉर्मला क्या होता है, फॉर्मला होता है, k cube minus 3 k, तो अभी k value कितना है, तो 5 का cube कितना होता है, 5 का cube minus 3 into 5, तो 5 का cube, यानि कि 10 minus 15, यानि कि 110, answer आगया 110, option number पहला, अगला question देख लेते हैं, ठीक है, एक स्क्वार प्लस x बरावर 19, और x plus 5 का square plus 1 upon x plus 5 का square is equal to what, फिर्ट वैसे तो इस question को बिना solve करें भी answer ठीका सकते हैं, ठीक है, बिना solve करें, अगर बस आपको एखलका साप्रोश पता होना चाहिए, आ आपको यह पता होना चाहिए, कि अगर हमें x plus 1 upon x के value t दे रखी है, तो x square plus 1 upon x square होता क्या है, वो होता है, t square minus 2, ठीक है, यानि कि जो भी answer होगा न, वो किसी perfect square से दो कम होना चाहिए, क्योंकि अपने को square ही तो निकालना है, यह अपने को मालूम ही है, कि यहां से किसी ना कि x plus 5 plus 1 upon x plus 5 के वहला हमें पता चली रही होगी, यह hint है, ठीक है, ठीक है, कि अपने को यह calculate करना है, तो हमें यहां से कुछ ना कुछ इस तरह का मिली रहा होगा, ठीक है, तो यानि कि जो हमारा answer होगा न, वो किसी perfect square से 2 कम होगा, तो देख लेता है, आप्शन नमर पहला, क्य 77 किसी perfect square से 2 कम है, क्याने का मदले 79 किसी perfect square होता है, क्या नहीं होता है, यानि क्या answer नहीं है, option नमर दूसरा, option नमर दूसरा दिरख है 79, 79 में 2 जोड़ो, 81, बिल्कुल सही है, यह answer होगा, ठीक है, क्योंकि 81 perfect square होता है, तो 81 में से 2 गटा दो 79 answer आता है, कुछ करने की जरूत अगला कुशन देखते हैं, तो आपको अप्रोश पता होना चाहिए, ठीक है, तो answer आगे, option नमर दूसरा, अगला कुशन देखते हैं, वैसे जो इसका method है, अगर आपको method सीखना हो, तो आप लोग मुझे comment section में comment करके बताना, मैं आपको इसका method है, क्योंकि मैं आथा थोड ट्राइंगल ABC, एक ट्राइंगल ABC है, ABC, AD, BE, CFR, the medians, AD, BE, and CFR, the medians, माधिक आए हैं, अगर हमें, जिस पॉइंट पर माधिका टच कर रही है, और, जहां पर बिंदू वो मिल रहे हैं, अगर हमें उसका area निकालना हो, तो friends क्यों कुछ भी नहीं करना होता है, जो अपने को बड़े area का triangle दे रखा होता है, उसको 12 से भाग कर देते हैं, यानि कि जो ये छोटा triangle है न, अगर हम ध्यान से देखें, a, b, c, upon, f, g, e, इसके जो ratio जो होता है, area का जो अनुपात होता है, वो होता है, 12 अनुपात 1, यानि कि पूरे का, पूरा अगर 12 x है, तो fg होगा 1 x, यानि कि बड़े वाले area को हम 12 से भाग कर देंग, तो छोटा वाले area आ जाएगा, ठीक है, तो अगला question क्या रहे है, अगला question क्या रहे है ने, triangle a, b, c, angle b is 15 degree, a, b, c, angle b is 15 degree का है, ठीक है ना, वैसे लगनी रहा है, मगर 15 degree का, d is a point on b, c, such that, d is a point on b, c, such that, a, d equal to b, d, a, d equal to b, d, यानि कि जो ये भुजा है, ये भुजा का बराबर है, अब ये दोनों बराबर है, जब ये दोनों बराबर तो ये angle भी बराबर होगा है ना, ये ये 15 degree का होगा, अब देखते आगे क्या कह रहा है, what is the measure of a, d, c, a, d, c, अब देखो, जो angle a, d, c है, a, d, c, जो है, वो इस a, b, d triangle का exterior angle है, ठीक है, और exterior angle जो होता है, वो किसी भी triangle के opposite two angles का sum होता है, यानि कि जो ये इस angle के जो विपरित के दो angles हैना, उनका sum होता है, वो ये इस angle के बराबर होता है, तो दो angle है कौन से, 15-15 तो 33 हो जाएगा answer, option नमरr दूसरा, अगला question देख लेते हैं, अगला question कह रहा है, एक वर्ग में विकर्ण के लंबाई, नौ रूट दो है, एक वर्ग में विकर्ण के लंबाई, विकर्ण बना दिया तो ये नौ रूट दो है, यानि की भुजा कितने हो जाएगी, इसकी नौ की भुजा हो जाएगी, इस वर्ग को पुनह आकार देकर त करें बनाए गए इसी को मडूल किया और हमने द्रिभू box बना दिया है है कि वक की नौ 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 तो इसका जो परिमाप परिमाप कितना ओजाए गा स्क्वयर का नौ चॉक शक्टीज हो ऌके तो इसका पैरिमिटर थिश्टिज है तो इस ट्रैंग ल का बारा-बारा की हो जाएंगी, ठीक है, अब उस त्रिभुज के सबसे बड़े अंतेवरित का शेत्रफल कितना होगा, अब इस ट्राइंगल के अंदर एक वो बना हुआ है, इन सर्कल बना हुआ है, है ना, हमें इसका वो बताना है, एरिया बताना है, तो किसी भी एक्विलेट ट्राइंगल के अंदर, रेडियस क्या होता है, इन सर्कल का, वो होता है, ए अपॉन दो रूट तीन और ए क्या है, ए है भुजा, ठीक है, अगर रेडियस आ जाता है, तो पाई आर स्क्वार कर देंगे, पाई और स्क्वार, ठीक है, तो ए की वेलू बारा-पटक देते हैं तो जब हम 12 यहां पर रखेंगे तो 2 से कड़ जागा 6 वा तो यह हो जागा 6 रूट 3 यह नहीं रेडियस आगा 6 रूट 3 तो हमें आंसर पाई की टर्मस में दें तो पाई को पाई रहने दो और इसको हम कर देते हैं 36 बटे 3 क्योंकि स्क्वाइर करना पड़ेगा 6 का स्क्वाइर 36 और रूट 3 का स्क्वाइर 3 तो यह बारा बार चाहिए दो जाएगा तो बारा पाई आंसर आगया 12 पाई आप्शन नमर टीचरा अगला कोशन देख लेते हैं अगला कोशन क्या रहा है इस दे लार्जेस्ट इस दे लेंथ आफ दे कॉमन कॉड़ आफ इंटरसेक्टिंग सर्कल्स इस बारा दो सर्कल आपस में टक्कर मारती है सर्कल का रेडियस अलग लग है है ना जो उनकी जो कॉमन कॉड़ है उसकी लेंथ बारा है मालू यह दिन दोनों के सेंटर है हमें मालूम ही है जब सेंटर को जोईन करेंगे तो इसकी जो कॉड़ है वो आधे-धे में बट जाएगी यानि कि यह जो उपर वाली लेंथ जिस कि लंबाई 15 है और यह लंबाई 13 है और मैं क्या पूचाए अपने को यह दिस्टन्स है निकालनी है वह यह जो मैंने होच-बॉच कर दिया इसकी लंबाई निकालनी है अब देख वर एक्षाल है क्या यह दो को ट्रिवर्वू जाए जिसमें यह लेंथ 6 है यह लेंथ 13 है यह लेंद्ध 15 है यह लेंद्ध 6 है और आपको राइट अंगल ट्राइंगल तो पता यह होगा राइट अंगल ट्राइंगल के अंदर पायत अगोर स्थियोरम मैं बता जेता हूं होता क्या है यह सबसे बड़ी लंबाई है यानि यह करण है तो करण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग प्लस लंब का वर्ग तो अपने को लंब मालूम है चे और करण मालूम है 15 तो आधार निकाला तो माइनस कर देंगे तो 15 का स्क्वेर माइनस 6 का स्क्वेर ओके यह हमें डायमीटर दे रखा तो 15 बटे 2 हो जाएगा 15 बटे 2 हना यह 15 बटे 2 का वर्ग हो जाएगा यह 15 बटे 2 यह 13 बटे 2 मगरे यह लंबाई तो हमारे पास 6 ही रहेगी ठीक है तो इसका अंडरूट करेंगे प्लस तेरा बटे दो का वर्ग माइनस छे का वर्ग इसको सॉल्व करके बस आड़ करेंगा अंसर आजाएगा ठीक ना इतना तो आप लोग कर सकते हैं कि आपको आंसर दिख रहे हैं कि इतना टफ कॉस्चन नहीं है कि इसमें और टाइम वेस्ट किया जाए बस आपको यह अप अगला कोशन देख लेते हैं कि अगला कोशन थोड़ा से धवाकेदार लग रहा है तो यह काम करते हैं इसमें एंगल की वैलू रख देते हैं ठीटा की मतलब एक की वैलू रख देते हैं एक की वैलू हमने रख देते हैं इसके अंदर 45 रख देते हैं ठीक है तो साइन ए साइन 45 यानि की एक बटे रूट 2 कॉस सेक 45 होता है रूट 2 तो ये रूट 2 हो जाएगा फिर सेक A सेक A होता है रूट 2 फिर माइनस कॉस A माइनस 1 अपान रूट 2 10 A प्लस कॉट A 10 A की वैलू 1 और कॉट A की वैलू 1 सान तो यहां पर हो गयान थे से संस बराबर नमोद कर देते हैं है तो रॉब तू अब मैं इन धोनना को फर्जवार्ज रहादा हुआ को थिंग है रूट्टू बंटे रूट्टू हुएं फिर माइनस एक बंटे दो इंधम के मल्टिपलाय हो गी हिर माइनस 2 इन दोनों को multiply होगी तो 2 आ जाएगा फिर प्लस root 2 बटे 2 इस से value बनाएगी इस से value बनाएगी तो 1 1 2 ठीक है और इन दोनों को जोड़ेंगे तो बने आगया 2 minus 1 बटे 2 minus 2 ये पूरा bracket के अंदर और bracket के बाहर बचा है 2 तो इस से हो गया ये शहीद तो बचा minus 1 बटे 2 into 2 2 से 2 शहीद हो गया बचा minus 1 आंसर आगया minus 1 option number दूसरा ठीक है अगला question देख लेते हैं ओके अगले question में भी हम क्या कर रहे हैं ठीटा की value मान लेते हैं थीटा की value 45 वहां लेते हैं कोई बात नहीं तो वहां से पी की value आ जाएगी फिर पी की value रखके solve कर लेंगा answer आजाएगा ठीक है देख लेते हैं cost 45 की value 1 by root 2 तो उपर पहुंच जाएगा 1 into 1 बटे root 2 minus cot 45 बराबर 1 यहनी की 1 is equal to 1 by p तो हम यहां से पी की value नुकाल लेंगा तो यह क्या हो जाएगा under root 2 minus 1 equal to 1 by p ठीक है न यह root 2 पर पहुंच जाएगा तो p की value अक्षिल में क्या होगा p is equal to हो जाएगा under root 2 plus 1 क्योंकि हम इस work को निचे लाएगे तो rationalization करना पड़ेगा इसे rationalization करने के बाद हमें मिलेगा p की value under root 2 plus 1 ठीक है तो p कमान आगया under root 2 plus 1 अब कॉस्ट ठीटा की value किती होती है बतलब ठीट अबने फट्ट फट्ट मैने थे यानि कि जो भी answer होगा उसको solve करने बाद एक बटे root 2 आना चाहिए ठीक है एक बटे root 2 तो एक बार मैं थोड़ा screen को एक बटे की value रिके screen को थोड़ा सा clear करते हो कि अप्शिन को देखना पड़ेगा under root 2 plus 1 आना चाहिए पी की value 1 by root 2 solve करके आना चाहिए ठीक है देख लेते हैं एक बारी यहाँ पर हमें दे रखा पी प्लस 1 बटे पी माइनस 1 पी की value है under root 2 plus 1 तो यह हो जाएगा under root 2 plus 2 upon under root 2 और हम इसको solve करेंगे तो 1 by root 2 तो नहीं आ सकता है नहीं कि यह answer नहीं हो सकता ठीक है फिर दे रखा है P square बटे 2 P square plus 1 तो P square यानि कि इसका square करना पड़ेगा अगर हम P square करेंगे तो कितना आ जाएगा A square plus 20 का plus 2 बटे 2 यानि कि 3 plus 2 root 2 आना चाहिए तो P square plus 1 हो जाएगा 4 plus 2 root 2 बटे 2 इसको भी अगर हम solve करेंगे तो 1 by root 2 नहीं आ सकता तो यह भी answer नहीं होगा similarly इससे भी answer नहीं आ सकता क्योंकि अभी अपने देखा ही था कि नीचे तो बड़ी-बड़ी value बच रही है कटेगा भी नहीं अभी कर लास्ट वल आप्शन को solve करके देखते हैं 2 into under root 2 plus 1 बटे P square plus 1 यह हो जाएगा P square plus 1 तो वह बड़ा करकर देख लेते हैं P square A square plus B square plus 2 root 2 plus 1 यानि की 4 5 plus 2 root 2 plus 1 क्या क्या लिख दिया है बने A square plus B square plus 2 A B plus 1 ओके ठीक है तो यह नीचे क्या बन जाएगा दो एक 3 और एक 4 4 plus 2 root 2 बटे 2 into under root 2 plus 1 अब हम क्या कर रहे हैं 2 को divide कर देते हैं पूरे गयाब हो जाएगे तो यह बचा क्या under root 2 plus 1 upon 2 plus root 2 अब यह वार्स को rationalization करना पड़ेगा क्योंकि तब ही solve होगा क्योंकि 1 by 2 आना चाहिए तो हम कर देते हैं हो जाएगा 2 minus under root 2 upon 2 minus under root 2 तो नीचे किता बचेगा नीचे बच जाएगा 2 बच जाएगा नीचे क्योंकि A square minus B square हो जाएगा तो बचेगा नीचे तो यह एक्शल में हो क्या गया यह बन गया under root 2 plus 1 into 2 minus under root 2 upon पूरे का 2 अब इसको multiply करना पड़ेगा थोड़ा बड़ा हो गया 2 root 2 minus 2 plus 2 minus under root 2 बटे दो इससे यह शहीद हो गया ठीक है उपर क्या बचा उपर बचा 2 root 2 minus root 2 बटे दो अब 2 root 2 में से root 2 गया तो क्या बचा pen का color change कर लेते ताकि आपको सब्सक्राइब मैं कहां से कहां पहुचा हूँ दो में से बचा तूपर बचेगा root 2 नीचे 2 है अब देखो कट गया ना एक बारी तो बचा 1 by root 2 इससे या रहा है नहीं को आपको सब्सक्राइब करने के लिए तो काफी टाइम लगेगा अगर लास्ट ली आपका टाइम बचे तो यह ऐसे कुछन को सवाल्व करना वरना तो कोई फायदा नहीं है अगला कुछन देखते हैं अब डियाई आएगी ओहो बड़ी घतरनाग डियाई है चलो देखते हैं अपने को कुछ डेटा गिवन है प्रोडक्शन और सेल का what is the surplus of country A 13-14 taken together कौन से कंपनी का A का 13-14 ओके आपको surplus का मतलब पता होना चाहिए surplus का मतलब होता है समान बागे कितना रह गया ठीक है surplus तभी होगा जब हम पैदा जादा करें और खर्च कम करें तापको दिखी रहा होगा हमने country A ने 2013 में पैदा किया था प्रोडक्शन किया था 1631 और बेचा कितना तो total surplus कितना हो गया 131 किस में दे रखा ये कुइंटल में दे रखा है तो आंसर आजेगा 131 कुइंटल option देख लेते हैं option number दूसरा ठीक है अगला question देख लेते हैं answer आगया अगला question कह रहा है हाँ अगला question कह रहा है what is the stock of country c at the end of fourth year country c बचा कितना रह गया हम बचत कैसे नहापेंगे बस हमें क्या करना है कौन साल दे रखा है एंड of fourth year चौता साल चौता साल यह की यह है तो अंतर देख लो कितना है production minus sales कर दो 3014 सी का है न हाँ minus 2988 यह option तो हजारों में जा रहा है what is the stock of country c at the end of the fourth year okay you four year period इन four year means करना है चारों साल का minus करना है छारों साल का ठीक हे है छारों साल का minus करके add कर देना है कई बार जादा भी हो कई बार minus में होगा कई बार plus में भी होगा तो फिर भी अगर हम ध्यान से देखे तो यह 5000 वानिव attachment सीदंगा Here और तो माइनस में आ रहा है 200 कि अप्रॉक्सिमेटली माइनस 200 आ रहा है यहां पर अगले वाले में भी माइनस 200 के लगबग है उसके अगले वाले में करीब 600 का फायदा है प्लस में जा रहा है सारे ऑप्शन गलत है कि हमें बस माइनस करके अड़ करना है सारा जब देखते हैं से ने क्या लिखा वा है गलत होंगा इसके सारे ऑप्शन ओके नो करेक्ट आंसर दे रखा है यानि कि सारे गलत है ठीक है हमें करना किया इस कोशन में बस जो भी प्रडॉक्शन और सेल का जो डिफरेंस है उसको से रहाता है ठीक है अगला कोशन देख लेते हैं ओके अगला कोशन कैरा है वाट इस दिफरेंस इन आवरेज प्रोडक्शन एन आवरेज सेल्स और कंट्री सी इन गिवन फोर यर्ज कौन से इस का है है ऊक्न में देखो इसमें भी कुछ भी नहीं करना कि सी कंट्री ऑफ चार और करें गे अच्छा को मान औने दोराग करो उसके बाद उन दोरों का माइनस करके जो वैलू आएगी वह आंसर हो जाएगी ठीक है अगे तो में न pouco एड करना है अड करके 2022 को एड करना है एड करके 2022 कि चार से भाग करना है फिर यहां पर और यहां पर आ गई बार 218 तो अंतर कितनाare2 तो आइस हो जाएगा मगर अभी आप जब इसको एड करोगे तो वह वाली वालू लगा के साल करना ठीक है मैंसर मेना को बता दिया क्योंकि थोड़ा से दिमाख खोरी वाला क्वेशन है कि चलो इसमें भी कोई आंसर ठीक नहीं रखा वैसे भी अगला क्वेशन देखते हैं अगला क्वेशन कह रहा है अगला क्वेशन बताना है सब्स में वह बताना है रिलेशन क्या कंट्री और कंट्री डी के सब्स में बताई दिया निकालते कैसे हैं मैं किया ना है ना वर करना कुछ नहीं होता है पस फिर देखना होता है कि ठेक है और एensor के dragging अभर कंपेर करना है आप इनका डिट्रेंस निकालोगे कंट्री डी के लिए कुछ डिफरेंस आएगा वसको हम लिख देए के वन के टू के ट्री के फॉर तो आपने दूर सबको आड़ कर दिया के वन प्लस के टू प्लस के थी प्लस के फॉर इसको एड़ करके मानलो आ गया 63 तो आप क्या कह सकते हैं कि surplus of B is more than D या जो भी जैसे से आंसर हो जाएगा ठीक है अगला कोशन देखते हैं कि क्योंकि पूरा कैलकुलेशन वाला है एड़ मल्टिप्लाइड डिवाइड प्लस माइनस आर जल्दी से होना चाहिए ओके यही सेशन का आखरी कोशन था ठीक होफुली आपको सेशन अच्छा लगा होगा अगर आप मोटिवेट आजकल होनी पा रहा क्योंकि थोड़ी से मेरी तवियत खराब चल रही है ठीक है मैं फिर भी फिर भी वीडियो बना रहा हूं कि चलो कुछ स्टूरेंट्स मुझे मैसेज करते हैं कि सर आप वीडियो कंटीनू रखा करो तो मैं खाली उनीका सुनके मैं थोड़ कर सकते हैं वहाँ पर अपने डाउट को शेर कर सकते हैं मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक शेर कर देंगो डाउट ग्रूप का उसमें दो ग्रूप्स है एक तो वो ग्रूप है टेलिग्राम का जिसमें मैं पीडिएस शेर करता हूं और एक दूसरा ग्रूप है टेलि keep learning, bye